मुकेश सहनी को कमतर आंकना कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को बड़ा भारी पड़ रहा है। आपको बता दें कि Bihar सरकार में पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो मुकेश सहनी लगातार भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध और भारतीय जनता पार्टी की नीतियों को लेकर के मुखर हैं। आपको बता दें कि यूपी चुनाव में मुकेश सहनी ने भारतीय जनता पार्टी को कड़ी टक्कर दी है और लगातार भारतीय जनता पार्टी की नीतियों को लेकर के वो अपनी बातें रख रहे हैं। चुनावी सभा में उन्होंने जिस तरह की बातें कही हैं उसे देख करके साफ लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को वो कड़ी टक्कर दे रहे हैं। आपको बता दें कि अब तो मुकेश सहनी के इस बयान को लेकर के भारतीय जनता पार्टी की ज़मीनें हिल गई हैं। मुकेश सहनी ने इससे पहले भी, जैसा कि हमने आपको बताया ही है कि मुकेश सहनी ने साफ तरीके से कहा कि उनके लिए मंत्री पद और सत्ता बहुत ज़रूरी नहीं है, जबकि उन्हें ज़रूरत अगर किसी चीज़ से है और सबसे महत्वपूर्ण उनके लिए कोई है तो वो है अपने समाज को सम्मान दिलाना, आरक्षण दिलाना। इस बात को लेकर के वो लगातार अपनी बातें कहते रहे हैं और इसी क्रम में उन्होंने साफ तरीके से कहा है कि नीतीश कुमार से बेहतर मुख्यमंत्री और नीतीश कुमार से बेहतर कोई नहीं है। उन्होंने नीतीश कुमार की खूब जमकर तारीफ की है और कहा है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विकास मॉडल को सामाजिक न्याय से लेकर के सामाजिक समरसता तक को कहीं ना कहीं बल मिला है। साफ तौर पे सहनी ने कहा है कि ऐसे तो विकास के कई मानक हैं, कई मॉडल हैं, लेकिन नीतीश मॉडल सबसे बेहतरीन है। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि सामाजिक समरसता से लेकर के नीतीश कुमार के विकास का जो एजेंडा है और जिस तरह से वो काम करते हैं और काम करवाते हैं, उसे देख करके लगता है कि Bihar में कोई तो है। इतनी ही नहीं, उन्होंने साफ तरीके से कहा कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा की ज़रूरत है। Bihar विकसित राज्यों की श्रेणी में तभी आ सकता है जब उसके लिए सही तरीके से Bihar को समझने वाले लोग हों। मुकेश सहनी लगातार अपनी बातें रख रहे हैं और नीतीश कुमार की पहचान को बताया उन्होंने कि एक अलग पहचान वाले नेता के रूप में उन्हें देश दुनिया सब जानती है। राजनीति के साथ साथ सामाजिक दायित्वों का भी निर्वहन करने में नीतीश कुमार पीछे नहीं हटते हैं। सहनी इस पूरे बात को कह करके कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के दुखते रग पर हाथ रख दिया है। जहां एक तरफ चुनाव परिणाम का इंतजार सभी कर रहे हैं और मुकेश सहनी का दावा है कि इस बार उत्तर प्रदेश में जो सरकार बनेगी उसमें मुकेश सहनी का एक अहम रोल होगा, अहम किरदार होगा और सरकार उनके बिना नहीं बनेगी। इन सारी बातों को लेकर के उन्होंने नीतीश मॉडल की तारीफ की है और साफ तरीके से कहा है कि नीतीश कुमार समाज को लेकर के चलने वाले लोग हैं और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को उनसे सीख लेनी चाहिए। आपने इधर देखा होगा कि मुकेश सहनी की एंट्री तो हुई थी भारतीय जनता पार्टी के साथ, दो खेमे थे, एक भारतीय जनता पार्टी का जिसके साथ मुकेश सहनी थे और दूसरा खेमा था नीतीश कुमार का जिसके साथ जीतन राम मांझी थे। लेकिन जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी दो छोटे दल थे, उसके कारण या हो सकता है कि दोनों में जिस तरह का बॉन्डिंग देखने को मिला उससे हमेशा एनडीए में ये कहा जाता रहा है कि ये दोनों के कंधे पर ही टिकी है। अगर दोनों एक साथ एनडीए से बाहर हो जाए तो सरकार का टिके रहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन समय बदला, वक्त बदला और मुकेश सहनी भारतीय जनता पार्टी के व्यवहार से नाराज होकर के नीतीश कुमार के बड़े प्रशंसक बन गए। आपको बता दें कि मुकेश सहनी की प्रशंसा के बाद कहीं ना कहीं जदयू भी अब लगातार मुकेश सहनी को अपना खेमे का मान रही है और वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें बढ़ गई हैं। आने वाले समय में नीतीश कुमार की नीतियां अगर काम कर गई तो कहीं ना कहीं मुकेश सहनी भी उनके साथ खड़े नजर आएंगे। ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा झटका होगा। क्या कुछ होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन मुकेश सहनी ने कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को परेशान जरूर कर दिया है नीतीश कुमार की बड़ाई करके। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।